नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दीवाली का जो रात होता है उसको महानिशा रात कहते हैं और इस रात में जो आप प्रयोग करते हैं उसका फल आपको बहुत लंबे समय तक मिलता रहता है। तो दीवाली की रात अगर आप एक छोटा सा प्रयोग करें तो जीवन की मुश्किलें दूर होती है। वैसे तो इस रात महालक्ष्मी का पूजन करने से पूरे साल उनकी कृपा बरसती है और घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं होती। शास्त्र में कुछ ऐसे टोने टोटके बताए गए हैं जो दिवाली की रात अगर आप कर लें तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न भी होती हैं और जीवन में खुशियाँ आती हैं। वैसे तो ज्योतिष में इक्यावन उपाय हैं, अब इतने सारे उपाय तो कर नहीं पाएँगे, लेकिन हम आज आपको मुख्य उपाय बताएँगे। देखिए, जब आप माँ लक्ष्मी की पूजा कीजिएगा तो सभी घरों में शंख और घंटी जरूर बजाइएगा। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा, परेशानियां, दरिद्रता बाहर चली जाती है और माँ लक्ष्मी घर में आती है। दिवाली की रात तेल का दीपक जलाएं, जरूर जलाएं, तेल का दीपक जलाना ही चाहिए। और दीपक में एक लौंग डालकर अगर हनुमान जी की आरती करें तो फिर, या फिर हनुमान जी के मंदिर में जला देते हैं तो जीवन की मुश्किलें दूर होती है और आपकी मन्नत पूरी होती है। दिवाली के दिन आप कभी भी सुबह में या शाम में शिव जी के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर चावल अर्पित करें। ये चावल टूटा हुआ नहीं हो तो अच्छा है, आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। वैसे तो माँ लक्ष्मी की पूजा में पीली कौड़ी जरूर रखिएगा, तभी पूरी पूजा संपन्न होगी। और पीली हल्दी की गांठ भी रखिएगा, बाद में इसको उठाकर धन के स्थान पे रख लें। वैसे दिवाली के दिन मंदिर में झाड़ू दान करने का विधान है, आप चाहें तो कर सकते हैं। चूँकि इस दिन अमावस्या होती है तो पीपल के वृक्ष की मिट्टी में जल अर्पित करें तो शनि दोष, काल सर्प दोष भी समाप्त हो जाता है। दिवाली की रात जब आप रात में पूजा करेंगे माँ लक्ष्मी के, तब आप घी का एक बड़ा सा दीपक जलाइएगा और इसमें नौ बत्ती लगाइएगा। सभी नौ बत्तियां जलाएं और माँ लक्ष्मी की पूजा करें तो लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। आप चाहें तो एक साथ नौ बत्ती आप मेट कर भी लगा सकते हैं। तो आप चाहें तो इस दीपक में एक कौड़ी या gomatichakra डाल दें तो फिर आपकी पूजा जल्दी स्वीकार होती है। वैसे माँ लक्ष्मी के पूजन में एक नारियल के ऊपर अक्षत, कुमकुम, पुष्प वगैरह अर्पित कर उसे पूजा में रख दें तो आपके जीवन की मुश्किलें समाप्त होती है। दीपावली की रात चूंकि टोने टोटके भी किए जाते हैं और टोने टोटके से बचने के लिए प्रयोग भी किए जाते हैं, तो ऐसे में रात में आप एक छोटा सा काम करें, पांच काली मिर्च लेके किसी भी चौराहे पर चल जाएं और आपका फेस पूरब होगा। चार काली मिर्च चारों दिशाओं में एक एक करके फेंकें और एक ऊपर आसमान की ओर उछाल दें। बिना पीछे मुड़े आप घर आ जाएं। जीवन की हर मुश्किल समाप्त होगी, टोने टोटके समाप्त होंगे। और आप चाहें तो चौराहे पर एक चौमुखा दीपक जरूर जला दें।
और ये दीपक जब जलाइएगा तो इसमें रुई की बाती होगी और सरसों का तेल होगा। आप इसमें एक चुटकी काला तिल रख सकते हैं। शनि संबंधी सभी पीड़ाओं से, मुश्किलों से मुक्ति मिलती है। तो चौराहे पर बहुत सारे टोटके किए जाते हैं, हम इसके बारे में फिर आपको बताएंगे। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।